अगर आपने एक खाल समय तक ब्रहमचिरे पालन कर लिया, तो लोगों का वहवार आपके लिए एक दम बदल जाएगा, उनकी आखों में आपके लिए सम्मान होता है, चाहे लड़का हो या लड़की, आप जहां भी होते हो, वो आपको सुनना चाते हैं, ऐसे लोग जिन से आप बिल्कुल मिलते नहीं हैं बात नहीं करते हैं, वो भी एकदम से आपके पास आते हैं एडवाइस लेने के लिए, और करियर के जिस भी फिल्ड में आप हैं, उसमें नए-नए मौके आपके लिए खुलने लगते हैं, तो अचानक से सामने से कोई ओफर आ जाए, तो हैरान मत होना, क्योंकि लोगों को आपका काम पसंद आने लगता है, आपकी औरा बदल जाती है, ऐसा हो सकता है कि आप किसी पार्क में अकेले सहर पे जाओ, और अनजान लोग आपसे बात करना चाहें, एक बार नहीं, कई बार, वो भी अलग-अलग एज ग्रूप के लोगों से, निकुला तेसला कहता है कि अगर आपको इस ब्रमभांट के सारे रहसे जानने हैं, तो एनर्जी, फ्रिक्वेंसी और वाइब्रेशन को ध्यान में रख कर सोचो, तो हम अपने एनर्जी फिल्ड के वाइब्रेशन को बढ़ा रहें, हमारी लाइफ फोर्स एनर्जी का स्तर बढ़ रहा है, जिसमें वो चुमबकी आकर्शन है, जो आपके आज-पास के लोग सेंस कर पाते हैं, वो कभी explain नहीं कर सकते कि वो है क्या, पर उसे महसूश जरूर कर पाएंगे, तो जब आप ब्रह्मचरे पालन करते हैं, आप अपने अंदर के देवत्व को बढ़ा रहें, और धीरे धीरे देवता ही बन रहें, आप लोगों के लिए एक उधारन बनते हैं, कि जिन्दगी को जीने का सबसे उच्चतम स्थर क्या हो सकता है, बिना कुछ की एक इसी ग्रूप में आकर्शन का केंदर बन जाते हैं, ये जो magnetism की ताकत है, इसका कारण है काम वासना का रुपांतरन, क्योंकि ये वासना अपने आप में बहुत बड़ी energy का source है, और जब आप इसे बरबाद नहीं करते, तो ये एक अत्यंत शक्तिशाली ताकत में बदल जाती है, जिसे ओजस कहते हैं, जिसे आँखों में तेज, चेहरे पे छमक और voice में शक्ति आती है, इसके अलावा आपके अंदर के अंगिनत बदलाव को भी लोग अपने subconscious लेवल पर सेंस कर पाते हैं, तो चाहे आपकी उमर कितनी भी हो, अपने आपको डेड़ से दो साल का समय जरूर दे ब्रहमचरे में, फिर आप जी करके देख रहे होंगे कि कितना कुछ बदल सकता है, हम ऐसे बहनों को जानते हैं जो अपने करियर में बहुत अच्छा कर रही हैं, और सब ब्रहमचरे का पालन करती हैं, उन्हें कोई आशिके से मतलब नई, बस अपने माता-पिता के लिए जीना हैं, कि ये लड़कियों से सम्मान मिलता है और वो हमेशा आपका साथ देती हैं, और मजिदार भात तो ये है कि आप किसी को इंप्रेज करने की कोशिश भी नहीं करते हैं, दुस्तो अब जो बताने वाला हूँ आपको उसको एकदम ध्यान से सुनना, कई लड़के जिनको बहुत अच्छी परवरिश मिली, अच्छे इंसान भी हैं, पर दो-चाल लड़कियों की बातों में आकर अपनी परसनालिटी को ही चेंज कर लेते हैं, उनके लिए बैड बाय बन जाते हैं, गलत चीजों का सेवन करना शुरू कर देते हैं, क्यों? क्यूझकि कि किसी लड़की को ये कूल लगता है बोलकर, भले ही न लड़कियों की जिन्दगी बरबाद है, उनको नहीं पता कि क्या करेंगे करियर में आगे, लेकिन लड़के क्या कर रहे हैं उनको इंपॉर्टेंस दे रहे हैं, देखे इस बारे में काफी सारी चीज़े हैं कहने को उसके बारे में धीरे धीरे करके बात करेंगे पर याद रखना अगर आप एक लड़के हो और ऐसे ही किसी भी लड़की के पसंद नापसंद के हिसाब से चलते हो तो आप अपने साथ जस्टिस नहीं कर रहें तो इससे पाइदा होगा इंस्टा और टेलिग्राम पर भी हमारे साथ जुड़ें उसके डीटेल्स आपकी स्क्रीन पर हैं खुद पर ध्यान दो दुनिया आप ध्यान देगी मिलते हैं आप से गली वीडियो में